अब हमने परचेज बिल कैसे पास करना है वो हमने पिछले पार्ट में सीख लिया था। इस पार्ट में हम देखेंगे कि परचेज बिल पास होने के बाद परचेज हो गया, सब कुछ हो गया, लेकिन उसके बाद भी कुछ क्वांटिटी है जो रिजेक्टेड है। अब ये चांसेस कब होते हैं बताइए। डेबिट नोट बोलते हैं इसे, goods return due to fault. अब मेरे पास बिल जनरेट हो गया है, सब कुछ हो गया, परचेज बिल आ गया, पार्टी का इशू हो गया है, लेकिन उसके बाद भी कुछ गुड्स मैंने चेक किए, तभी चार यूएसबी माउस रिटर्न कर दिए, ख़राब निकले थे क्योंकि वो फॉल्ट मिले मुझे कंप्यूटर वर्ल्ड से, तो हमने वापस रिटर्न कर दिए। उसे मैंने सप्लायर को दोबारा चार माउस रिटर्न कर दिए। ये ऐसा भी होता है जब आप कभी-कभी कस्टमर को बेच देते हो तो कस्टमर आपको रिटर्न कर देता है, फिर आप पार्टी को रिटर्न करोगे तो डेबिट नोट उस केस में भी पास किया जाता है क्योंकि पार्टी वारंटी देती है, पार्टी बाकी सारी चीज़ें देती है, मतलब जो भी कंपनी है उसका लुक आउट है, फॉल्टी निकला, लेकिन आपका काम है कि कस्टमर से रिटर्न लेंगे, सेल्स रिटर्न आप पास करेंगे, उसके अगेंस्ट आप ये डेबिट नोट पास करेंगे, राइट। तो डेबिट नोट है चार USB mouse return to Computer World due to faulty. जब आपके पास बिल रिसीव्ड है उसके बाद जब आप कुछ रिटर्न करते हो तो डेबिट नोट में जाता है, REJECTIONOUT में नहीं जाता है। REJECTIONOUT था जब आपके पास गुड्स आए, आपने चेक किए, बिल नहीं आया था, तब आप रिटर्न कर दिए, तो वह जो भी होगा वह REJECTIONOUT में जाएगा। लेकिन बिल अभी इशू हो चुका है, बिल इशू होने के बाद जो एंट्री आप पास करोगे वो होगी डेबिट नोट की। तो चलिए Tally Prime के अंदर आ जाते हैं। तो मैं Tally Prime पर आ चुका हूं और Tally Prime पर आने के बाद मैं आ जाता हूं वॉचर्स में, और वॉचर्स में आने के बाद आपको यहां पे दिख रहा है मेरा क्या खुला हुआ है, पेमेंट वॉचर। मुझे क्या खोलना है, डेबिट नोट। तो डेबिट नोट खोलने के लिए आपको कीबोर्ड से प्रेस करना है अल्ट के साथ F5 बटन। यदि आप कभी शॉर्टकट की भूल जाते हैं तो कैसे ओपन करेंगे, तो आपको यहाँ पे दिख रहा है लिखा हुआ है पेमेंट, आपको पेमेंट के कॉर्नर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कॉर्नर पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा कि लिखा हुआ है शॉर्टकट की डेबिट नोट अल्ट F5। जैसे ही आप कीबोर्ड से अल्ट F5 करेंगे तो आपका यहाँ पे डेबिट नोट खुल जाएगा। डेबिट नोट खुलने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे क्या दिख रहा है, डेबिट लिखा हुआ है, मतलब DR लिखा है। तो DR C R मोड तो हमको चाहिए नहीं, मुझे यहाँ पर इनवाइस मोड चाहिए। तो उसको कैसे हम लोग इनेबल कराते हैं मैंने आपको पिछले पार्ट में बताया था। तो कीबोर्ड से आपको प्रेस करना है कंट्रोल के साथ एच बटन। जैसे ही आप कंट्रोल एच करेंगे आपके सामने में यहाँ पर चेंज वॉचर मोड खुल के आएगा।
आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है आइटम इनवॉइस। तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ आइटम इनवॉइस, उसके बाद इंटर करेंगे। जैसे ही इंटर की, यहाँ पे देखिए मेरा डेबिट नोट का आइटम इनवॉइस खुल चुका है, जैसे हम लोग परचेज में किए थे। तो कैसे खोलना है, शॉर्टकट की आपको याद रखना है कंट्रोल एच बटन। उसके बाद आपको यहाँ पर पार्टी का अकाउंट नेम डालना है, तो जो मेरा कंप्यूटर वर्ल्ड था उसी को हम वापस करेंगे। तो यहाँ पे हम कंप्यूटर वर्ल्ड को सिलेक्ट करेंगे। कंप्यूटर वर्ल्ड सेलेक्ट करने के बाद अभी यहाँ पे बोल रहा है ट्रैकिंग नंबर, तो आपके पास कोई ट्रैकिंग नंबर है तो आप ले सकते हैं, अभी मेरे पास नहीं है तो यहाँ पे हम नॉट अप्लीकेबल छोड़ देंगे, बाकी कोई डिटेल को नहीं डालेंगे, अभी हम छोड़ देते हैं। उसके बाद यहाँ पर पार्टी डिटेल आता है तो इसको भी आपको एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है लिखा हुआ है लेजर अकाउंट। लेजर अकाउंट में हमको क्या चूज़ करना है, परचेज अकाउंट ही रहेगा, बट यहाँ पे अभी हम कर क्या रहे हैं, रिटर्न कर रहे हैं, गुड्स को रिटर्न कर रहे हैं। तो उसके लिए एक लेज़र तैयार करेंगे। अल्ट सी आप कीबोर्ड से प्रेस करिए और उस लेज़र का नाम होगा purchase return account. Purchase return account के अंदर में आपका परचेज अकाउंट आएगा, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं परचेज अकाउंट। उसके बाद बाकी कोई डिटेल को कुछ नहीं करना है, कंट्रोल ए से इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे पूछता है नेम ऑफ आइटम, तो नेम ऑफ आइटम में क्या होगा, तो आइटम का आपका नाम क्या होगा, यहाँ पे हम ले लेते हैं यूएसबी माउस। उसके बाद इंटर करेंगे। यहाँ पर फिर से आया है लिस्ट ऑफ ट्रैकिंग नंबर, जो कि मेरे पास नहीं है, यहाँ पे हम इंटर करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे दिखता है कि रिटर्न आप किस में कर रहे हैं, पहला नंबर वाले में कर रहे हैं जो हम यहाँ पे ऑर्डर किए थे, जिसमें कि 12 अभी मुझे वह भेजेगा, जो कि यहाँ पे ड्यूज़ है, और दूसरा वाला का 50 ड्यूज़ है। तो यदि हम 1 वाले में सेलेक्ट कर देते हैं तो क्या हो जाएगा कि यहाँ पे 14 हो जाएगा, मतलब जो हम रिजेक्ट किए थे उसी में मेरा ऐड हो जाएगा। मुझे नहीं करना है तो हम यहाँ पे नॉट अप्लीकेबल ही रहने देंगे। अभी इंटर करेंगे। क्वांटिटी मेरा कितना है, 4 है, तो यहाँ पे हम 4 को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद इंटर करेंगे। रेट ऑटोमेटिक आ चुका है, फिर से इंटर करेंगे। और यहाँ पर अब मेरा कोई आइटम नहीं है तो उसको हम छोड़ देते हैं। जैसे हम यहाँ पर 4 लिए थे उसका रेट आ चुका था और 4 का जोड़ करके यहाँ पे 1400 आया है। उसके बाद इंटर करेंगे, फिर से इंटर करेंगे और यहाँ पे आपका एक्सेप्ट हो जाएगा। यहाँ पे पूछता है अगेंस्ट रेफरेंस, न्यू रेफरेंस या फिर एडवांस, तो आपको यहाँ पे रखना है अगेंस्ट रेफरेंस, मतलब आप जो बिल बनाए थे उसी के रेफरेंस में हम ये बिल बना रहे हैं। इंटर करेंगे। 1 नंबर यहाँ पे आपको दिख रहा है कि इसका बैलेंस कितना है, 30,800। आपको ध्यान से देखना है कितना बैलेंस है, 30,800, जो कि पहले का है। जैसे हम इंटर करते हैं, फिर से इंटर करेंगे, इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं और ये बिल मेरा क्या हो चुका है, बन चुका है। बनने के बाद मैं यहाँ पे पेज अप करता हूँ तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि जो यूएसबी माउस था जिसको हम 4 पीस रिटर्न किए हैं, अभी मैं इस बिल को बैक आके आपको दिखाता हूँ।
और बैक आ जाते हैं। आपको यहाँ पे आ जाना है बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कितना लिखा हुआ है, 29,400। यहाँ पे पहले क्या दिख रहा था, 30,000 कुछ दिख रहा था। मैं यहाँ पर करेंट लायबिलिटीज़ पे आके इंटर करता हूँ, फिर से इंटर करेंगे और आपको यहाँ पे दिख रहा है कि पहले हमको कितना देना था, 30,800, जो कि उसमें अभी मेरा माइनस हो गया है 1,400, तो अभी मुझे उसको कितना देना है, 29,400। यदि मैं पेमेंट करना चाहता हूँ तो कर सकता हूँ, यहाँ से भी आप देख सकते हैं, या फिर आप स्टॉक समरी में आ जाइए, यहाँ से भी आप देख सकते हैं, पूरा डिटेल सेम तरीका से आपको यहाँ पे दिखेगा। तो यदि आप पेमेंट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको वॉचर्स में आना है और यहाँ पे आपको पेमेंट खोलना होगा। पेमेंट कैसे खुलता है, तो पेमेंट का शॉर्टकट की आपको पता होगा, शॉर्टकट की है आपका F5। आप F5 करिए, यहाँ पे आप कंप्यूटर वर्ल्ड को सिलेक्ट करिए, उसके बाद अमाउंट आपको डालना है, तो अमाउंट आपको यहाँ पे दिख रहा है करंट बैलेंस में भी वही अमाउंट आपको यहाँ पे डाल देना है। तो हम यहाँ पे डाल देते हैं 29,400। उसके बाद इंटर करेंगे, आपका यहाँ पर न्यू रेफरेंस रहेगा, न्यू रेफरेंस सेलेक्ट करना है। अमाउंट आपको कैसे देना है, तो यहाँ पे आपको लिखना होगा कैश, तो यहाँ पे मेरा कैश बना हुआ है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं इस प्रकार से। तो आपको समझ में आया कैसे देना है। अभी हम कुछ नहीं करेंगे, छोड़ देंगे। आपको सिर्फ मैं बताने के लिए आपको बताया कि पेमेंट से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो आप लोगों ने सीखा कैसे हम लोग डेबिट नोट को तैयार करेंगे। अभी फ़िलहाल हम लोगों ने purchaseorder को सीख लिया, रिसिप्ट नोट भी सीख लिया, rejection नोट भी सीख लिया, परचेज बिल भी सीख लिए और डेबिट नोट भी सीख लिए और साथ-साथ पेमेंट भी सीख लिए। तो आप इन सभी चीज़ों का प्रैक्टिस करिए अच्छे से, कहाँ से कौन सा वाचर निकलता है, कहाँ पे हम जाके देखते हैं बिल बनाने के बाद, ये सारी चीज़ों का आप प्रैक्टिस करिए। उसके बाद हम लोग सेल्स के बारे में जानेंगे। तो आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा तो थैंक यू।